Hello Friends, Welcome to our YouTube channel Electric Loco Knowledge आज बात करेंगे कन्वेंशन लोकों में कैब किस तरह से चेंज की जाती है आगे हम आपको बताएंगे कन्वेंशन लोकों में कैब किस तरह से चेंज करना है आपको और जो भी हमारे चैनल पर नहीं है वो मारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए सबसे पहले आपको S9 लगाकर लोकों को खड़ा करना है S9 को apply position में रखकर लोकों को खड़ा करना है और brake slender gauge में pressure का आना सुनिश्चित करना है और उसके बाद MP को N से 0 को लाना है एवं MPJ की को forward से 0 position से लाना है MPJ को 0 को लाने के बाद PLB MP को off करना है PLCP को off करना है जब BLDJ द्वारा VCB को open करना है एवं यह ensure करना है कि LRTJ lamp जल चुका है इसका मतलब VCB open हो चुका है उसके बाद आपको ZPT द्वारा पेंटो को lower करना है मतलब 0 पर लाना है उसके बाद BLK को off position में करकर रहा निकाल लेना है एवं ZPT को भी बहार निकाल लेना है और MPJ की को भी बहार निकाल लेना है और उसके बाद A9 S9 के चारो कॉक को आपको यहां से बंद करना है देख सकते हैं दो S9 के हैं और दो A9 के isolating कॉक हैं उनको बंद करना है एवं S9 को release करके सुनिशित करना है ब्रेक तो release नहीं हो रहे हैं उसके बाद आपको यह तीनों चाबी ZPT, BLK और MPJ की को लेकर दूसरी केब में जाना है जिसको working केब आपको बनानी है दूसरी केब में आने के बाद सबसे पहले आपको यह जो कॉक पहले से बंद होंगे दूसरी केब में उनको open करना है कॉक open करने के बाद यह सुनिशित करना है कि प्रेक स्लेंडर गेज में pressure है इसका मतलब आपके local brake लगे वे है उसके बाद आपको BL की को OFF से ON POSITION बे लाना है एवं LS DJ LAM का जलना सुनिश्चित करना है उसके बाद आपको ZPT की द्वारा PENTO को RAISE करना है ZPT की को एक पर रखना है इसका मतलब यह पीछे वाला PENTO ही आपका RAISE होगा PENTO RAISE हो चुका है PENTO RAISE होने के बाद आपको BL DJ SWITCH को ON करना है एवं BLR DJ को PRESS करके छोड़ देना है इसका मतलब आपका VCB CLOSE हो चुका है एवं MLR DJ का भुजना सुनिश्चित करें इससे यह आपको CONFORM होगा कि आपका VCB CLOSE हो चुका है आप BLCP को ON करके आपको PRESSURE बनाना है